Hello guys, I am Krittika Goyal and today I will be explaining you Rahim ke dohe of class 9 NCERT book. पहले मैं दोहा रीड करूँगी और फिर मैं उसको एक्सप्लेन करूँगी। हमें उससे पहले दो बातों को याद रखना है कि दोहा को पहले हमें वर्ड टू वर्ड समझना बहुत ज़रूरी है। इसलिए दोहे के हमेशा दो अर्थ होते हैं, एक सामान्य अर्थ और एक विशेष अर्थ। सामान्य अर्थ तो हम सब समझ लेंगे, पर विशेष अर्थ कुछ ही समझ सकते हैं। और अभी मैं आप लोगों को दोनों अर्थ बताऊँगी। तो लेट्स गेट स्टार्टेड. दोहा वन, रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए, टूटे से फिर ना मिले, मिले गांठ परी जाए। इसमें Rahim जी कह रहे हैं कि प्रेम का धागा, प्रेम का धागा मतलब वो बंधन जिसने हम सबको जोड़ा हुआ है, यानी कि हमारे रिश्ते, हमारा विश्वास, वो कभी नहीं टूटना चाहिए। अगर वो एक बार टूटता है तो जैसे जब धागा एक बार टूटता है तो एक चटकाकर आवाज़ आती है ना, वैसे ही जब हमारा प्रेम का बंधन, प्रेम का रिश्ता टूटता है तो एक वैसी ही एक चटकाकर आवाज़ आती है। वो धागा एक बार टूट जाने पर फिर कभी नहीं मिलता। अगर किसी रिश्ते में कोई कड़बड़ाहट, कोई झूठ, कुछ भी आ जाता है तो हम फिर पहले जैसा सम्मान, प्रेम, आदर, मेल मिलाप नहीं मिलता और उस रिश्ते को फिर से जोड़ा नहीं जा सकता। अगर वो रिश्ता फिर से जुड़ता है तब उसमें कहीं ना कहीं वो गांठ, जैसे जब हमने धागा को तोड़ दिया तो जब हम उसे जोड़ते तो वो एक गांठ रह जाती है। वैसे ही जब हम अपने रिश्ते को तोड़कर फिर से जोड़ते हैं तो पहले जैसी बात नहीं रहती। चाहे हम कुछ भी कर ले, चाहे हम उसे जितना भी सुधारने की कोशिश कर ले, पर कहीं ना कहीं एक वो बात रह जाती है कि अरे इसने मेरे साथ धोखा किया था, अरे इसका कोई भरोसा नहीं है, कुछ भी कर सकते, तो अब मुझे इसके साथ इतना फ्रैंक नहीं होना। तो इसलिए वो कहीं ना कहीं वो कड़बड़ाहट की गांठ रह ही जाती है। अब ये था सामान्य अर्थ। अगर आप इस दोहे की विशेष अर्थ की बात करें तो वो ये है। Rahim जी कहते हैं कि इस दोहे के माध्यम से वो हमें प्रेम का महत्व सिखा रहे हैं। प्रेम विश्वास पर आधारित होता है और अगर एक बार विश्वास खत्म हो गया तो मानो रिश्ता खत्म हो गया, फिर वो पहले जैसी बात कभी नहीं आ सकती। ओके, सो दोहा नंबर टू, रहीमन निज मन की व्यथा मन ही राखो गोए, सुनी अठीले हैं सब लोग, बाटी ना लहे कोई। Rahim कहते हैं कि हमें अपने मन की बात, कष्ट, पीड़ा व दुख को हमेशा अपने अंदर ही रखना चाहिए। पहले तो लोग हमारे सामने हमारी बात बड़े ही दुख से सुनेंगे कि अच्छा तुम्हारे साथ ये हुआ, ओहो ये तो बहुत बुरा हुआ, अरे तुमने इसका सामना कैसे किया, ये तो बहुत ही दुख की बात थी, और समझने का ढोंग करेंगे। लेकिन बाद में वही लोग हमारे पीठ पीछे दूसरों को हंस हंस कर हमारी बात बताएँगे और हमारा मजाक उड़ाएँगे। ऐसे बहुत ही कम सच्चे मित्र होते हैं जो हमारे दुख में दुखी होते हैं तथा बाद में कभी भी हमारे दुख का मजाक नहीं उड़ाते।
तो इसलिए अच्छा है कि हम अपनी पीड़ा अपने मन में ही रखें और किसी को ना बताएँ, क्योंकि जब कोई हमारे दुख को बांट ही नहीं सकता, जब कोई हमारे दुख को कम कर ही नहीं सकता, तो हम लो, लो, लोगों को बता के फ़ायदा क्या? अगर हमने अपने किसी दोस्त को, किसी भी मित्र को हमने अपना दुख बताया तो ये सोच के बताया था कि हमारे मन की पीड़ा थोड़ी कम हो जाएगी, वो हमारी हेल्प करेगा, पर पर फिर बाद में वो लोग हमारा मजाक उड़ाते हैं, हमारे दुख को बहुत छोटा समझते हैं और फिर उसी की लज्जा करते हैं। तो ये था इसका सामान्य अर्थ। अगर मैं अब इसके विशेष अर्थ की बात करूँ तो इसमें Rahim जी कहते हैं कि अगर हमें अपने मन का कष्ट किसी को बताना है तो सिर्फ विश्वसनीय लोगों को बताओ, सबको मत बताओ और कोशिश करो कि अपनी मन की बातें, अपने मन का दुख अपने मन में ही रखो। दूसरे या सबको बताने से वो कभी कम नहीं हो सकता जब तक हम किसी अच्छे विश्वसनीय लोगों को ना बताएं। उनके सामने दुखड़ा रोने से वो लोग आपका दर्द कम नहीं करेंगे, ना ही बांटेंगे, बल्कि बाद में आपका मजाक उड़ाएंगे, जिससे आपको बहुत ठेस पहुंचेगी। तो जब कोई हमारा दुख कम नहीं कर सकता तो बताकर कोई फ़ायदा नहीं है। इससे अच्छा अपना दुख अपने तक ही रखो। दोहा नंबर तीन, एक है साधे सब सधै, सब साधे सब जाए, रहीमन मूली सींची बो, फूले फूले अघाए। अब हमें ये तो पता है कि Rahim ke dohe में उपमा अलंकार का प्रयोग है। उन्होंने अपनी बात को सिद्ध करने के लिए एक एक उदाहरण भी दिए ताकि हम लोगों को उनकी बात और अच्छे से समझ में आए। इसमें वो कहना चाह रहे हैं कि मनुष्य को इस तरह से काम करना चाहिए कि वो अगर एक काम करे फिर भी सारे काम हो जाए। Rahim जो उदाहरण देते हैं कि अगर हम सीधा पेड़ की जड़ में ही पानी डालें तो फिर पूरे पेड़ को ही पानी मिल जाएगा। अलग अलग पत्ती, फूल, फल को अलग अलग पानी डालने से अच्छा है कि सीधा जड़ में पानी डालो, क्योंकि वो जड़ पूरे पेड़ में पानी का संचलन कर देगी। तो मनुष्य को वही काम करना चाहिए जिससे एक काम करने से सारे कामों का फायदा हो जाए। अब ये था इसका सामान्य अर्थ। और अगर हम इसके विशेष अर्थ की बात करें तो इसका मतलब ये है कि जैसे आप लोगों ने एक मुहावरा तो सुना ही होगा, हाथी के पाँव में सबका पाँव। इसका ये मतलब होता है कि हाथी का पाँव इतना बड़ा होता है कि उसमें बाकी सारे जीव जंतु, चींटी, घोड़ा सबके पैर आ जाएंगे। तो वैसे ही इसका विशेष अर्थ यह है कि हमें एक ही परमात्मा, एक ही प्रभु, एक ही भगवान को पूजना चाहिए, उनकी ही भक्ति में मग्न रहना चाहिए। इससे हमारे सारे देवी देवताओं की पूजा हो जाएगी। भगवान, भगवान मतलब पांच तत्व, भूमि, गगन, वायु, आकाश, नीर। और हमारा शरीर भी इन पांच तत्वों से बना है, ये आप सबको पता है। इसका मतलब एक भगवान हमारे अंदर भी है। तो कवि Rahim जी ये कहते हैं कि सिर्फ एक परमात्मा को पूजो, एक ही परमात्मा, एक ही परम पिता ने जिसने हमें बनाया है, उसकी भक्ति करो तो सभी देवी देवताओं की भक्ति हो जाएगी।
दोहा नंबर चार, चित्रकूट में रमी रहे, रहीमन अवध नरेश, जा पर विपदा पड़त है, सो आवत यह देश। इसमें वो कहते हैं कि चित्रकूट में रग, रहे, रुके रहे अवध के नरेश। नरेश मतलब राजा, अवध के राजा मतलब श्री राम। Rahim कहते हैं कि जिस पर कोई पीड़ा, मुसीबत या दुख आता है, वही चित्रकूट आता है। चित्रकूट जाकर वहाँ उन्हें एक एक शांति मिलती है, जिससे वो लोग खुश हो जाते हैं। तो इसका विशेष अर्थ ये है कि जिस पर भी कष्ट आता है, वही चित्रकूट आता है। अगर हम एक उदाहरण लें तो श्री राम भी तभी चित्रकूट आए जब उन्हें एक दुख का समय आया। कोई भी चित्रकूट में अपने ऐशो आराम या अपनी सुविधा को नहीं छोड़ के आता, जिस पर भी दुख पड़ता है सिर्फ़ वही आता है। इसका मतलब है कि चित्रकूट आना मतलब भगवान को याद करना। तो इसका विशेष अर्थ ये है कि हम सब लोग भगवान को तभी याद करते हैं जब हम दुखी होते हैं, हमारे अंदर हमें कोई परेशानी होती है। लेकिन अगर हम भगवान को हर समय याद करेंगे, अपने आप को स्वच्छ रखेंगे, अच्छी अच्छी बातें करेंगे, अच्छी अच्छी बातें सीखेंगे, अच्छी अच्छी बातें सिखाएँगे, तो फिर हम इस एक तरीके का वो भी भगवान का नाम लेना है। अगर हम अच्छे समय में भी भगवान का नाम लेंगे तो दुख का समय आएगा ही नहीं और हमें चित्रकूट जाने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं। तो सिर्फ दुख के समय नहीं बल्कि अच्छे समय में भी भगवान को याद करना चाहिए। दोहा नंबर पाँच, धीरज दोहा अरथ के आखर थोड़े आही, जो Rahim नट कुंडली सिमटी कूदी चढ़ी चाही। इसमें भी Rahim जी ने एक उदाहरण दिया है, पहले मैं आपको सामान्य अर्थ बताती हूँ। इसका ये मतलब है कि dohe तो बहुत बड़े हो, dohe बहुत बड़े नहीं होते, थोड़े से ही अक्षर होते हैं, पर उनमें छिपा हुआ अर्थ बहुत बड़ा होता है। थोड़े से अक्षर होने के बावजूद भी उनका अर्थ इतना बड़ा और महत्वपूर्ण होता है जो मनुष्य कभी भूल नहीं पाता और वह अर्थ उसके जीवन पर अपनी एक छाप या प्रभाव छोड़ देता है। इस dohe के माध्यम से ध्यान लगाने के ध्यान लगाने को प्रकाश किया गया है। हमारा ध्यान जो हर तरफ भटका हुआ है उसे एक जगह लगाने के लिए कहा गया है। उदाहरण के तौर पर नट, नट तो आप सब जानते ही होंगे जो रस्सी पर अपना खेल दिखाता है, जो एक पतली सी रस्सी होती है जो दो खंभों से बंधी हुई होती है और एक आदमी या कोई भी एक डंडी के सहारे उस पर करतब दिखाता है, उस पर बैलेंस कर कर चलने की कोशिश करता है। तो इसमें उन्होंने नट के बारे में बताया है, जो नट अपना ध्यान सिर्फ रस्सी पर लगाकर सिर्फ रस्सी पर लगाकर बिना गिरे उस रस्सी पर चलता है, जो इतनी ऊंचाई में दो खंभों से सिर्फ दो खंभों से टिकी हुई है। फिर Rahim ने ध्यान इकट्ठा करने के बाद कुंडली के उदाहरण से स्पष्ट किया है। कुंडली योग की वह विधि है जिसमें ध्यान इकट्ठा करना होता है। तो कवि कहते हैं कि जिसे नट और कुंडली चक्र ध्यान इकट्ठा करते हैं, वैसे हमें भी सिर्फ एक जगह अपना ध्यान लगाना चाहिए और सिर्फ एक काम में ही हमें काम ध्यान लगाकर अपना काम पूरा करना चाहिए।
तो ये था इसका सामान्य अर्थ कि दोहे अक्षर तो थोड़े हैं, पर अर्थ बहुत बड़ा है। और फिर नट और कुंडली का उदाहरण दिया। नट का ये उदाहरण दिया कि जैसे वो एक रस्सी पर अपना सारा ध्यान एक जगह लगाता है और उस नट, उस रस्सी पर चलकर अपने करतब दिखाता है, वैसे हमें भी एक जगह ध्यान लगाना चाहिए। अब अगर मैं इसके विशेष अर्थ में जाऊँ तो इसका विशेष अर्थ जैसे एक सामान्य अर्थ निकला तो इसका मतलब अब इसमें विशेष अर्थ Rahim जी हमें यह सिखाना चाह रहे हैं, दोहे हमें कुछ ना कुछ सिखाते हैं। इसमें भी हमें कोई शिक्षा मिली और इसमें हमें ये शिक्षा मिल रही है कि हमारा ध्यान जो हर तरफ़ फैला हुआ है कि अरे वो क्या करे, अरे वहाँ क्या हो रहा है। नहीं, हमें अपना ध्यान हर जगह नहीं लगाना। जब हम कोई काम कर रहे हैं, चाहे हम पढ़ाई कर रहे हैं, चाहे हम खेल रहे हैं, हम कुछ भी काम करें, अपने सारे ध्यान को, अपने बटे हुए ध्यान को एक जगह, सिर्फ और सिर्फ एक जगह लगाकर उस काम में अपना ध्यान लगाना चाहिए। और जब हम अपना ध्यान सिर्फ और सिर्फ उस एक काम पे लगाएँगे, तब हम उस एक काम में माहिर हो जाएँगे और एक काम अपना बहुत अच्छे से करेंगे। वैसे ही हमें अपने ध्यान को इकट्ठे करने की विधि सीखनी होगी। जैसे वो नट अपना भटका हुआ ध्यान सिर्फ एक जगह इकट्ठा करता है, वैसे हमें भी वो सीखना होगा। दोहा नंबर सिक्स। धनी Rahim जल पंख को लघु जीव पियत अघाए, उदधि बड़ाई कौन है जगत प्यासो जाए। इसमें Rahim जी ने कीचड़ और सागर की बात की है। Rahim कहते हैं कि धन्य है वो कीचड़ का जल जो छोटे जीव जंतु यानी कि कीड़े मकोड़े की प्यास बुझाता है, उन्हें तृप्त कर देता है। Rahim कहते हैं कि सागर की बड़ाई तारीफ कौन करता है, क्योंकि उसका पानी तो इतना खारा है कि वो किसी की प्यास नहीं बुझा सकता, कोई उसे नहीं पी सकता, सब सागर के जल से प्यासे ही रह जाते हैं। कीचड़ थोड़ा सा गंदा है, मैला है, पर फिर भी किसी की प्यास तो बुझा रहा है। ये था इसका सामान्य अर्थ। अगर हम विशेष अर्थ की बात करें तो इसका विशेष अर्थ ये निकलता है कि कीमती वही होता है जो किसी के काम आए, कीमती वही होता है जो किसी की मदद करे। छोटा बड़ा ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हमेशा सिर्फ बड़ी चीज़ कीमती होगी और सिर्फ छोटी चीज़। जहाँ बड़ी चीज़ काम आती है वहाँ छोटी चीज़ नहीं, और जहाँ छोटी चीज़ काम आती है वहाँ बड़ी चीज़ नहीं। जैसे एक उदाहरण दूँ अगर मैं आपको, तो जहाँ तलवार काम आएगी वहाँ छोटी सी सुई नहीं काम आएगी, और जहाँ छोटी सी सुई काम आएगी वहाँ तलवार नहीं काम आएगी। तो वैसे ही हम सिर्फ हम सिर्फ और सिर्फ सारे मनुष्य, सारे लोग सिर्फ और सिर्फ उसी की बड़ाई करते हैं जो दूसरों की सहायता करता है। कोई उसकी बड़ाई नहीं करता, चाहे वो जितना भी शक्तिशाली हो, जितना भी बड़ा हो, कोई उसकी तारीफ नहीं करता, कोई उसकी कीमत नहीं करता जो किसी के काम आए। वैसे हमें भी ये ध्यान रखना चाहिए कि हम भी किसी न किसी के काम आए, हर रोज़ किसी न किसी की मदद करें और इस संसार में एक दूसरे का भरोसा जीतें। दोहा नंबर सेवन। नाद रिझी तन देत मृग पर धन हित समेत, ते Rahim पशु से अधिक रिझहु कहूँ न देत।
इस दोहे में Rahim कहते हैं कि एक हिरन, यानी कि मृग, एक ध्वनि पर मोहित होकर अपना शरीर दे देता है, परंतु एक धनी आदमी अपना थोड़ा सा धन नहीं दे सकता। जो इंसान केवल धन को ही सब कुछ मानता है, वह कुछ नहीं कर सकता, कभी सफल नहीं हो सकता। धनी व्यक्ति तो बहुत कंजूस होता है, वह केवल उस पर धन लुटाता है जिसे वो प्रेम करता है। तो एक जानवर से ज़्यादा कोई भी कुछ नहीं दे सकता। धनु, धनी मनुष्य अगर खुश है, फिर भी वह अपना धन नहीं देता। पर एक बेचारा सा जानवर, एक बेचारा सा हिरन सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ध्वनि पर मोहित होकर, सिर्फ़ और सिर्फ़ एक आवाज़ पर खुश होकर अपना शरीर भी त्याग देता है। इसमें उनका मेन अर्थ ये है कि वो नर तो एक पशु से भी बेकार है, ये मैं विशेष अर्थ है कि वो इंसान, वो वो नर तो एक पशु से भी बेकार है जो रीझ कर, यानी कि खुश होकर भी कुछ नहीं देता। अगर कोई हमारा भला कर रहा है तो हमें भी उसका भला करना चाहिए। अगर कोई हमारी सहायता कर रहा है तो हमें भी उसकी सहायता करनी चाहिए। कोई हमारे काम आ रहा है, कोई हमसे अच्छे से बात कर रहा है तो हमें भी उसे बदले में और ज़्यादा आदर और और ज़्यादा सम्मान, प्रेम देना चाहिए। इसी से हम आपस में एक दूसरे के साथ खुशी से रहेंगे। दोहा नंबर आठ। बिगड़ी बात बने नहीं, लाख करो किन कोई, रहीमन फाटे दूध को मथे ना माखन होए। इसमें Rahim जी कहते हैं कि जो एक बात बिगड़ जाती है, फिर वो कभी नहीं बन सकती। जो बात बिगड़ गई, वो बिगड़ गई। चाहे हम फिर उसे सुधारने के लिए जितने भी प्रयत्न कर ले, वो सब व्यर्थ ही जाते हैं। रहीमन ने इसमें फटे दूध का उदाहरण लिया है। जैसे जो एक बार जो दूध फट गया, चाहे हम उसे जितना भी माथ ले, जितना भी माथ ले, लेकिन हम उसमें से मक्खन नहीं निकाल पाएँगे। जो दूध फट गया है, अब वो हमारे किसी काम का नहीं। वैसी जो बात बिगड़ गई है, वो अब नहीं सुधर सकती। अब इसका विशेष अर्थ यह है कि बिगड़ी बात कभी नहीं बन सकती, चाहे हम जितने भी प्रयत्न कर लें। तो हम बात को बिगड़ने ही क्यों दें? हमें यह बात का ध्यान रखना चाहिए कि हम कोई भी बात को अपने हाथ से ना निकलने दें। कोई भी बात को बोलने से पहले एक बार अपने मन में दोहरा ले, और अगर वो बात हमें ही सुनने में अच्छी नहीं लग रही तो दूसरों को क्या खास लगेगी। हमें कोई भी बात इतनी नहीं बिगड़नी देनी चाहिए कि वो हमारे नियंत्रण से ही निकल जाए, तो फिर क्योंकि हमें भी पता है जो बात बिगड़ गई वो सुधारनी नामुमकिन है। दोहा नंबर नाइन। रहीमन देखी बड़े को लघु न दीजिए डारी, जहाँ काम आवे सुई कहाँ करे तरिवारी। इसका उदाहरण मैंने अभी आपको पहले भी दिया, अगर आप लोगों ने ध्यान से सुना तो। इसमें Rahim कहते हैं कि हमें कोई बड़ी चीज़ देखने पर छोटी चीज़ों को नहीं भूलना चाहिए। बड़ी वो वो दोनों दोहे आपस में लिंक थे।
बड़ी व छोटी चीज़ों का अपना अपना महत्व होता है, दोनों ही हमारे लिए महत्वपूर्ण है। जैसे इस दोहे में सुई और तलवार का उदाहरण है, उस दोहे में कीचड़ और सागर। कीचड़ छोटा और सागर बड़ा है, पर फिर भी कीचड़ काम का है, क्योंकि वो छोटे जीव जंतु की प्यास बुझा रहा है। वैसे ही छोटी और अपनी चीज़, छोटी और बड़ी चीज़ दोनों का अपना अपना ही महत्व होता है। चाहे हम जितने भी बड़े हो जाए, जितने भी अमीर हो जाए, फिर भी हमें किसी गरीब व्यक्ति का अपमान नहीं करना चाहिए। उन्हें भी बराबर का स्थान व सम्मान देना चाहिए। हमें सब लोगों को मान सम्मान देना चाहिए। बड़े लोगों को देखकर भी छोटे लोगों का अपमान नहीं करना चाहिए, क्योंकि जहाँ बड़ी तलवार काम आती है, वहाँ छोटी सुई नहीं, और जहाँ छोटी सुई काम आती है, वह बड़े लोग नहीं। क्या पता आपका कोई अमीर व्यक्ति आपका वो काम ना कर सके, आपका कोई अमीर दोस्त आपका वो काम ना कर सके जो आपके गरीब मित्र ने कर दिया। तो इसका ये विशेष अर्थ है कि बड़े छोटे चीज़ दोनों का अपना महत्व होता है। संसार में छोटे व बड़े, अमीर गरीब दोनों का अपना महत्व है। चाहे हम जितने भी बड़े यानी कि अमीर हो जाए, फिर भी किसी गरीब व्यक्ति का दिल नहीं दुखाना चाहिए, उन्हें अपमानित नहीं करना चाहिए। दोहा नंबर टेन। रहीमन निज संपत्ति बिना कौ न विपति सहाय, बिनु पानी ज्यो जलज को नहीं रवि सके बचाए। इसमें भी उन्होंने एक उदाहरण लिया है। इसमें Rahim कहते हैं कि हम अपनी संपत्ति के बिना कुछ नहीं कर सकते। हमारी संपत्ति सिर्फ और सिर्फ हमारी है, उस पर सिर्फ हमारा अधिकार है। अगर हमारे पास कोई संपत्ति नहीं है तो परेशानी या मुसीबत के समय कोई हमारा सहारा नहीं बन सकता। हमारी संपत्ति, इसमें संपत्ति का मतलब सिर्फ और सिर्फ धन नहीं, बल्कि हमारी कोशिश, हमारी चेष्टा, हमारी विद्या, हमारा आत्मविश्वास, हम खुद, हम स्वयं, सिर्फ हम अपने ही काम आते हैं, कोई दूसरा हमारे काम नहीं आता। तो इसमें उन्होंने उनका ये उदाहरण, तो इसमें एक तो जैसे ये मेन बात है, यानी कि विशेष अर्थ ये है कि जब तक हमारे पास खुद का कुछ नहीं है तब तक कोई हमारे पास नहीं आता। सिर्फ अपना धन, बल, विद्या, आत्मविश्वास और हम स्वयं अपने काम आते हैं, वही हमें अपनी परेशानी से बाहर निकाल सकता है। कोई हमारा सगा संबंधी हमारे परेशानी के टाइम पे हमारा काम नहीं होता, काम नहीं आता अगर हम खुद का साथ छोड़ दें। तो इसमें उन्होंने ये उदाहरण लिया पंकज, पंकज मतलब जलज, जलज मतलब कमल, सॉरी जलज मतलब कमल, जलज जल से उत्पन्न होने वाला। कमल तभी खिलता है जब वो उस पर सूरज की रोशनी पड़ती है। जब तक उस पर सूरज की रोशनी नहीं पड़ेगी वो नहीं खिलता। लेकिन वो कहते हैं कि अगर सूरज उगा हुआ है और सूरज की रोशनी कमल पर पड़ रही है, लेकिन सूरज लेकिन कमल के नीचे पानी नहीं है, तब भी कमल खिल नहीं सकता। कमल को सूरज की रोशनी के साथ साथ पानी की भी ज़रूरत है।
मतलब इसमें कमल हम लोग हो गए और सूरज हमारे बाहर सगी संबंधी और पानी हमारा आत्मविश्वास हम खुद। जैसे कमल सूरज के साथ साथ उसे पानी की भी ज़रूरत है, सूरज आ गया, सूरज की रोशनी पड़ी है, पर वो फिर भी नहीं खिलेगा जब तक उसके पास पानी नहीं है। वैसे अगर बाहर के लोग भी हमारी सहायता करें पर हम खुद की मदद नहीं करें, खुद मेहनत नहीं करें, तब वो लोग भी हमारे कुछ काम नहीं आ सकते। तो देखा छोटे से अक्षरों में कितनी बड़ी बात है, जो हमारे दिल को छू जाती है और हमें हमेशा काम आती है। अगर हम इन्हें ध्यान से समझें तो ये बहुत ही आसान है और हम इन्हें अपने शब्दों में ही लिख सकते हैं। हमें इन्हें रटने की ज़रूरत नहीं है। ध्यान से समझो, फील करो और लिख दो बस। सो, दोहा लास्ट दोहा, रहीमन पानी राखिए बिनु पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानुष चून। इसमें Rahim कहते हैं कि हमें अपना पानी खुद ही रखना चाहिए, अपने पानी के बिना कुछ नहीं होता। इसमें पानी वो नीर वाला पानी नहीं, इसमें पानी मनुष्य के लिए पानी का अर्थ उसका मान सम्मान, उसकी इज्जत। इस जग में उसकी इज्जत है, वह बिना मान सम्मान उसकी इज्जत इस जग में नहीं रह सकता। जैसे उसमें मोती की चमक पानी से ही है, पानी के बिना मोती नहीं चमकता, वैसे ही मनुष्य तभी चमकता है जब वह इस संसार में सम्मानित होता है। आटा या फिर चूना हमारे तभी काम के आता है जब हम उसमें पानी मिलाएं, बिना पानी के तो वो किसी काम का नहीं है। चूना जब तक हम जब हमारी दीवारों पर तभी लगता है जब उसमें हम पानी मिलाएं, तभी वो चमक देता है। वैसे ही मनुष्य के लिए भी हमारी इज्जत बहुत ज़रूरी है। तो इसका मेनली विशेष अर्थ यह है, पानी यानी कि इज्जत। जैसे मोती भी बिना पानी के नहीं खिलता, चूना या फिर आटा बिना पानी के कुछ काम नहीं आता हमारे, वो हमारी दीवारों में लग कर वो एकदम व्यर्थ है, वो दीवारों में लगेगा ही नहीं जब तक हम उसे पानी से ना मिलाएं। तो जब तक जब मोती और चूना पानी के बिना बेकार है तो हमारे लिए पानी, उनके लिए पानी वो नीर, वो जल वाला पानी, वाटर एच टू ओ, पर हमारे लिए पानी मान सम्मान और इज्जत। जब तक हमारे पास अपना मान सम्मान और इज्जत नहीं है, हम खुश नहीं रह सकते। सो गाइस, I hope आप लोगों को सब कुछ समझ में आया हो। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। और please guys, please like, subscribe and share. I hope आप सबको समझ में आया हो और आप सबको ये बहुत easy लगा हो। Bye, let's meet in another video.